आज बनाकर तैयार करेंगे फ्री का लिक्विड fertilizer. तो ये संतरे के छिलके हमारे और आपके घरों में अधिकतर मिलते ही रहती हैं। सर्दियों के मौसम में हमने संतरे तो बहुत खाए और छिलकों को यूँ ही फेंक दिया। तो आज जानेंगे इन संतरे के छिलकों की कीमत कि ये कितने कीमती हैं हमारे लिए। जी हाँ, ये संतरे के छिलके सोने से भी कीमती हैं और इनको हम यूँ ही फेंक देते हैं। तो आप अगर gardening कर रहे हैं तो आज जानते हैं इसकी क्या कीमत है हमारे पेड़ पौधों के लिए। तो इस तरह से मैंने संतरे के छिलके लिए हैं और इस तरह से उसको बारीक काट लिया है। बारीक काटने के बाद मैं इन संतरे के छिलके को पानी में यूज़ करूँगी और एक अच्छा शक्तिशाली और ताकतवर लिक्विड खाद बन करके तैयार हो जाएगा हमारे पेड़ पौधों के लिए। यहाँ पर लिया है मैंने एक लीटर पानी और कुछ संतरे के छिलके हैं, इनको मैंने कट कर लिया है जिससे हम इस बोतल में डालने में हमें आसानी होगी। तो इस तरह से मैं इस संतरे के छिलके को पानी में डाल लूँगी। ये फ्री का लिक्विड खाद हमारे पेड़ पौधों के लिए बहुत ही ऊर्जावान है और बहुत ही अच्छा काम करेगा। चाहे हमारे पेड़ पौधे सब्जियों वाले हों, फूलों वाले हों या हमारे सीजनल प्लांट हो, कोई भी प्लांट हो, उसमें ये लिक्विड खाद बहुत अच्छे से काम करेगा। और देखिए मैंने इस तरह से इसमें पूरे संतरे के छिलके हैं वो फिल कर लिए हैं, पूरा भर लिया है इस बोतल को। और अब मैं इसका अच्छे से ढक्कन लगा करके इसको दो दिन के लिए मैं इस ऐसे ही छोड़ दूँगी और इसका जो फाइनल रिज़ल्ट बन कर के तैयार होगा वह आपसे शेयर करूँगी। तो ये मैंने लिक्विड fertilizer बनाने के लिए संतरे के छिलके को पानी में डाल दिया है और अब हम इसको दो दिन के बाद ही निकालेंगे। दो दिन के बाद आप देखिए इसका क्या रिज़ल्ट होता है हमारे पेड़ पौधों में। तो चलिए मैं इसको दो दिन के दो दिन के बाद का यह रिज़ल्ट है। देखिए किस तरह से बोतल में जो पानी का कलर था वो किस तरह से हो गया है और साथ ही अब ये एक अच्छा सा लिक्विड fertilizer बन करके तैयार हो गया। मैं आपको इसका ढक्कन खोलकर बताऊंगी तो इसमें किस तरह के ये बबल्स बन रहे हैं और ये किस तरह से काम कर रहा है। इसको जब हम खोलेंगे तो इसमें एक गैस बन करके तैयार होती है और ये हमारे पेड़ पौधों के लिए जैसे कि ये fertilizer बहुत ही ज़रूरी है। यहाँ पर मैंने लिया था एक लीटर पानी जिसमें मैंने संतरे के छिलके डाले थे। अब मैं यहाँ पर दोगुना पानी लेकर के, जैसे एक लीटर बोतल है का पानी है तो उसमें मैं दो लीटर पानी मैं इस पानी को यूज़ करूँगी जो मैंने संतरे के छिलके का fertilizer बनाया है। इससे क्या है कि हमारे पेड़ों में इसका जो असर है या इसका जो फ़ायदे हैं वो आराम से इसे मिलेंगे, ना कि हमारे पेड़ पौधों को जलने या मरने का कोई डर नहीं रहेगा। और जो मुरझाए हुए पेड़ पौधे हैं वो भी इससे आ, मतलब फिर से हरे भरे हो जाएंगे। तो यही इसका लिक्विड fertilizer का एक पर्पस होता है कि हम बेकार समझ कर फेंक देते हैं और पता नहीं होता है कि ये किस तरह से काम करते हैं। तो अब आप इस वीडियो को देखने के बाद कभी भी इस तरह से अपने संतरे के छिलके नहीं फेंकेंगे। और ये देखिए बोतल का पानी खाली हो गया है तो मैं इसको नहीं फेंकने वाली हूँ। इसमें मैं दोबारा से फिर से पानी डालूँगी। पानी डालने के बाद इसको फिर से तैयार करूँगी। और देखिए ये घोल कितना अच्छा बन करके तैयार हुआ है। और मैं इसको इस तरह से मिलाने के बाद अपने सभी पेड़ पौधों में इसको डाल दूँगी, जिससे कि हमारे पेड़ों में इसका fertilizer का जो बेनिफिट हमारे पेड़ पौधों को मिले। तो ये देखिए ये खाली बोतल है तो इसमें मैं फिर से दोबारा पानी भर दूँगी और इसको फिर से दो दिन या तीन दिन के बाद मैं फिर से इसको इसी तरह से अपने और पेड़ पौधों में यूज़ कर लूँगी। तो इसको बोतल में पानी भरने के बाद हम ऐसी छाया वाली जगह में रख देंगे जहाँ इसे डायरेक्ट धूप नहीं मिलेगी। तो ये अच्छे से लिक्विड खाद बन करके तैयार होगा। साथ ही अगर आप इसको जैसे एक बार दो बार यूज़ कर सक कर लिया है और इसको अब दोबारा यूज़ नहीं करना चाहते तो इसके संतरे के छिलके निकाल करके आप अपने कंपोस्ट में डाल दीजिए और ये खाद बन करके तैयार हो जाएगा। तो इसके दोनों ही तरह, तरीके से फ़ायदे हैं। आपको जो पसंद आए वो कीजिए। तो ये देखिए लिक्विड खाद बन करके तैयार है और लिक्विड फ्री का लिक्विड fertilizer बन करके तैयार हुआ है। तो चलिए हम इसे अपने पेड़ों पर भी यूज़ करके बताते हैं कि किस तरह से ये काम करता है। यहाँ पर मेरे अभी फ़िलहाल बहुत अच्छे टमाटर के पौधों पौधों में ग्रोथ हो रही है तो मैं इन्हीं पर इनका यूज़ करके आपको बताती हूँ। तो देखिए आराम से आप इस पर स्प्रे भी कर सकते हैं या अपने पेड़ प्लांटों में इस तरह से डायरेक्ट भी पानी दे सकते हैं। बहुत ही अच्छे इसके रिज़ल्ट होते हैं। साथ ही अब इसमें जब हम फूलों वाले पौधों में देंगे तो इसमें फ्लावर भी ज़्यादा आएँगे और जैसे सब्जियों वाले पेड़ पौधों में देंगे तो उसमें सब्जियों के रिज़ल्ट भी बहुत अच्छे देखने को मिलेंगे। तो इस तरह से आप फ्री का fertilizer बनाइए और अपने पेड़ पौधों पर यूज़ कीजिए। इतने अच्छे बेनिफिट होने के बावजूद हमें पता नहीं होता है और हम इस तरह से छिलके फेंक देते हैं। तो आप कभी मत फेंकिए और मेरी यह जानकारी आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट कर बताइए। वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching my videos.